फाइनली एग्जाम्स हो चुके हैं खलास। जंग के मैदान में भाई फिर से हाजिर। तो शुरुआत करेंगे one piece से। एंड इतने दिन से video नहीं बनाई थी तो भाई साहब इतने सारे टॉपिक्स हो गए। शुरुआत कहाँ से करें पता ही नहीं चल रहा। एंड one piece का live action काफ़ी ट्रेंडिंग में चल रहा था और थोड़ी बहुत कॉन्ट्रोवर्सीज भी हो रही है इसमें। एंड मैंने पहले जब one piece के live action के बारे में video बनाई थी तो मैंने बता दिया था कि भैया जल्दी ही तुम्हें कुछ teaser trailer टाइप का देखने मिल सकता है। और देखो मिल गया। बट कुछ लोग यहाँ पे इसको हेट भी दे रहे हैं। भाई कुछ कुछ तो और फालतू रीजन की वजह से हेट दे रहे हैं। और काफ़ी लोग तो इससे कुछ अलग ही एक्सपेक्टेशंस वगैरह लगा के बैठे हैं। कुछ चीज़ें तो यहाँ पे इस teaser trailer ने खुद ही यहाँ पे बता दी है कि क्या चीज़ें आगे ये चेंज करने वाला है। एनिमे मांगा से क्या चीज़ें डिफरेंट होने वाली है, इसने trailer teaser trailer ने ही बता दी है। तो इसलिए बहुत कुछ कवर करना है तो चलो फटाफट शुरू करते हैं। तो जैसे ही भाई साहब one piece के live action का trailer जो यहाँ पे ड्रॉप हुआ है, लोगों में भैया हड़कंप मच गया। कुछ लोगों का यहाँ पे रिएक्शन था, ये क्या बना दिया? और कुछ लोगों का रिएक्शन था, ये क्या बना दिया यार? मतलब मिक्स्ड रिएक्शंस और ज़्यादातर जिन लोगों को ये live action पसंद नहीं आ रहे, वो यहाँ पे इसको ज़्यादातर क्या कर रहे हैं? एनीमे मांगा से कंपेयर कर रहे हैं। या फिर उनको पहले से पता है कि live action भाई एनीमे मांगा के खराब ही होते हैं तो ये भी खराब होने वाला है, इसलिए छोड़ दो भाई one piece को छोड़ दो। कुछ रीजन जैसे कि ज़्यादातर लोग यहाँ पे बता रहे हैं कि वो कॉमेडिक फील नहीं आ रहा है यार, जो मतलब मज़ा आ जाता था एंजॉय होता था, वो नहीं हो रहा। तो वो होगा भी नहीं, क्योंकि ये live action है। एंड live action भाई बिल्कुल एक डिफरेंट ही चीज़ होती है। अगर हम उसे एनीमे मांगा से कंपेयर करें तो इस चीज़ को समझ लिए कि ना हमें भगवान की नज़रों से देखना पड़ेगा। मतलब थोड़ी मैच्योर नज़रों से, थोड़ा दिमाग का यूज़ करके। ऐसे ही कुछ भी नहीं बोलने लगेंगे कि भाई नामी के वो देखने में तो मज़ा ही नहीं आ रहा। आज की video में हम one piece के live action को अच्छे से समझेंगे, ये क्या दिखाना चाहता है, कैसे तरीके से दिखाना चाहता है, सब समझेंगे। एंड इसका मतलब ये नहीं है कि इस video में one piece की सब अच्छा ही अच्छा ही करता जाऊँगा। नहीं भाई, बुराई अभी देखेंगे, बट थोड़ा सा समझ समझोगे। सबसे पहले एक चीज मैं यहाँ पे क्लियर कर दूं, ये एक teaser trailer है, trailer final trailer नहीं है। ये बस एक छोटी सी झलक है one piece के live action की। काफी लोग यहाँ पे देखना चाह रहे थे ना, बोल रहे थे कि भाई झलक दिखला जा, तो इनने दिखा दी। और यहाँ पे स्टार्टिंग में ही मैं अपनी राय बता देना चाहता हूँ इस teaser trailer के बारे में कि कैसा था ये। तो पर्सनली मैं बोलूँ इसके बारे में तो मैं इसको कहूंगा ग्रेट, परफेक्ट नहीं कहूंगा क्योंकि ये परफेक्ट नहीं है, क्लोज टू परफेक्ट है, क्योंकि कुछ कमियां हैं, बट यहाँ पे ये क्लोज टू परफेक्ट है, बट परफेक्ट नहीं। और video के एंड होने तक तुम भी इसी बात से एग्री कर जाओगे। तो अभी जो लोग इसको हेट दे रहे हैं तो मैं कहना चाहूंगा देखो भाई, एनीमे मांगा के मुकाबले live action एक बिल्कुल ही डिफरेंट चीज है। अब चाहे वो live action anime या मांगा का हो या फिर वो live action हो कॉमिक्स का। मार्वल और डीसी वाले क्या कर रहे हैं, वो भी तो अपने कॉमिक्स के बेस ही पर यहाँ पे live action movies बना रहे हैं ना। बट उनके केस में चीजें उतनी ज्यादा कठिन नहीं होती अगर हम चीजों को कंपेयर करें एनीमे या मांगा के live action से, क्योंकि भाई एनीमे मांगा में तुम्हें ऐसी ऐसी चीजें दिख जाएंगी, ऐसे ऐसे कैरेक्टर्स, पावर, भाई चीजें ऐसी ऐसी रहेंगी कि भाई live action बनाने वालों की भाई फटके हाथ में आ जाए भाई क्या है ये। और जैसे कि इतिहास गवाह है, एनीमे मांगा का live action कभी भी अच्छा नहीं हुआ और आगे भी ज्यादातर चांसेस यही है कि वो ज्यादा अच्छा नहीं होगा क्योंकि वो live action के हिसाब से बनाया ही नहीं जाता है। और ये शोनेन एनीमे सीरीज तो बिल्कुल भी नहीं। शोनेन एनीमे या फिर शोनेन मांगा को तुमको पता ही होगा, जिसमें कि ऑथर यहाँ पे टीनेजर्स को टारगेट करता है, अठारह बीस साल से कम वालों को। तो इसलिए वहां पे ऑथर के पास यहाँ पे खुली छूट होती है छूट होती है कि वो जैसे चाहे वैसे कैरेक्टर वगैरह डिज़ाइन कर सकता है। स्टोरी तो ऑब्वियस अपने हिसाब से रख ही सकता है। और ज़्यादातर तो मैं शोनेन एनीमे में देखने मिलेगा कि वहाँ के कैरेक्टर्स थोड़े से कार्टूनिस्ट वे में दिखाए जाते हैं। जैसे कि वहाँ पे जो कॉमेडी चल रही है तो वो काफ़ी कार्टूनिस्ट वे में चलती है एंड ये काफ़ी अच्छी चीज़ है क्योंकि हम इसको एंजॉय कर पाते हैं। एंड उसी के साथ साथ यहाँ पे कहानी काफ़ी डीप और काफ़ी डार्क भी चली जाती है और जगह जगह पे काफ़ी इमोशनल भी हो जाती है। तो अगर ऐसी चीज़ को दिखाना है तो ये चीज़ तुम ना एनिमेटेड शो के ज़रिए अच्छे से दिखा सकते हो या फिर मांगा के ज़रिए अच्छे से दिखा सकते हो। live action यहाँ पे ऑप्शन नहीं है, क्योंकि वो चीज़ live action के हिसाब से बनी नहीं है। अगर बनाई जाएगी तो भाई वो बहुत ज़्यादा वियर्ड दिखेगी live action में। तो live action में अगर कोई हँसते हँसते अपना मुँह फाड़ दे तो भाई वो फनी नहीं लगेगा। रातों की नींदें उड़ जाएँगी। बट एक और ऐसी कैटेगरी है एनीमे मांगा की, जो कि काफ़ी पॉपुलर है एंड उसको तुम जानते हो सेइनेन के नाम से। अडल्ट ऑडियंस को टारगेट करने के लिए बनाई जाती है एंड उसमें भाई साहब बिल्कुल रियलिस्टिक टाइप के कैरेक्टर्स रहते हैं। स्टोरी में उतनी ज़्यादा कॉमेडी नहीं रहती, ज़्यादातर टाइम स्टोरी सीरियस और डार्क ही रहेगी। एंड अगर उस चीज़ का यहाँ पे live action बनाया जाए तो यहाँ पे हो सकता है कि वो शोनेन के हिसाब से अच्छा बने, बट बिल्कुल परफेक्टली अच्छा नहीं बन सकता, क्योंकि कुछ कुछ चीज़ें इसमें भी ऐसी होती है कि भाई बनाने वालों की हाथ में आ जाए। बट इनकी live action सीरीज़ कोई बनाता नहीं है, क्योंकि ये शोनेन के मुकाबले उतनी ज़्यादा पॉपुलर नहीं होती, तो इसलिए live action बनाया, पता चली कोई देखे ही ना, इतना ज़्यादा पैसा मेहनत तो लगता ही है, तो नुकसान हो जाएगा ना, इसलिए कोई ट्राई नहीं करता इसका बनाने का। लेकिन अगर ट्राई करे तो भाई काफ़ी अच्छी चीज़ बन सकती है। तो इसलिए यहाँ पे ये बात तो क्लियर हो जाती है कि अगर अब तुम्हें शोनेन एनिमे का या फिर शोनेन मांगा का live action बनाना है तो उसको तुम्हें live action के हिसाब से अडेप्ट करना पड़ेगा। जैसी वहाँ पे चीज़ें वैसी तुम उठा के नहीं रख सकते, जूते खाओगे। कुछ ना कुछ चीज़ें तो तुमको चेंज करनी पड़ेगी ही। अब चाहे वो कैरेक्टर डिज़ाइन ही क्यों ना हो, जैसे कि भाई तुमने One Piece देखा है तो तुमने देखे होंगे कैसे भाई अजीबो गरीब कुछ कुछ कैरेक्टर्स रहते हैं। जैसे कि हमारे राइजो को देख लो, क्यूमा जिसका कि भाई बीच का माला काफ़ी बड़ा है एंड पैर और सिर काफ़ी छोटे लगते हैं तो वो भी वियर्ड दिखेगा। एंड गेक्को मोरिया को कैसे भूल सकता है कोई, वो भी live action में थोड़ा वियर्ड दिख सकता है। एंड सबसे मेन चीज़ जो हमें इसमें दिखने वाली है सीज़न वन में One Piece के live action में, एल्विडा। एंड इस चीज़ को तो हम टीजर में भी देख सकते हैं। यहाँ पे एल्विडा अगर एनिमे मांगा में देखोगे भाई साहब कितनी ज़्यादा मोटी है, इतना मोटा कोई कैसे हो सकता है। और live action में भाई सही में कैसी लगती मैं इमेजिन भी नहीं कर पा रहा हूँ। तो इसलिए यहाँ पे उस कैरेक्टर डिज़ाइन को यहाँ पे चेंज करके थोड़ा कम किया गया उसके साइज़ को। जैसे कि तुम देख सकते हो लूफी जिसको पंच मार रहा होता है, वही आइकॉनिक सीन हमारा। तो यहीं पे यहाँ पे ये live action एक चीज़ कंफर्म कर देता है कि यहाँ पे कैरेक्टर डिज़ाइन हमें अलग देखने मिलेंगे। उस का डिज़ाइन भी थोड़ा सा चेंज है क्योंकि वो करना ही पड़ेगा। फिशमैन्स वगैरह का मुझे बिल्कुल आइडिया नहीं है ये कैसा दिखाएँगे, सीजीआई से बनाएँगे या फिर कॉस्ट्यूम वगैरह डिज़ाइन करके कैसा कुछ पता नहीं क्या करेंगे भाई, बिल्कुल आइडिया नहीं है। तो इस चीज़ को अगर तुम गलत मान रहे हो तो नहीं भाई, ये गलत नहीं है, ये भले के लिए कर रहे हैं। और इस इतनी सारी चीज़ इसके बारे में बता दी है तो अब मजबूरी तुम समझ ही चुके होगे। बट चिंता मत करना, ओडा जी साथ में है। ओडा जी साथ में क्यों है? इसलिए है, जब वो बोलेंगे उनको पसंद आएगा वो कैरेक्टर डिज़ाइन वगैरह, जब वो चीज़ आगे जाएगी, नहीं तो नहीं जाएगी भाई, इसलिए विश्वास रखो। और एक और चीज़ जो कि चेंज होने वाली है एंड ये चीज़ टीजर नहीं यहाँ पे कंफर्म कर दी है, वो क्या है? नामी के बू।
कैरेक्टर के बिहेवियर्स अब ये पूरी तरीके से चेंज नहीं करेंगे बट थोड़ा बहुत उनको live action के हिसाब से ढालना पड़ेगा। इसलिए जब तुमने teaser देखा हो तो लूफी यहाँ पे थोड़ा सा अलग साउंड कर सकता है। live action वाला लूफी मुझे थोड़ा सा कम डम्ब लग रहा है, होशियारी टाइप का लग रहा है थोड़ा बहुत, क्योंकि उतना ज्यादा हमें कुछ यहाँ पे फनी सीन्स वगैरह दिखाए नहीं, ज्यादातर नॉर्मली सीन्स बताए, तो हम कुछ यहाँ पे जज नहीं कर सकते भाई। फाइटिंग वगैरह सीन्स भी नहीं दिखाए कि फाइटिंग वगैरह कैसी यहाँ पे ये लोग कोरियोग्राफ वगैरह करने वाले, हमको कैसे दिखाने वाले हैं, क्योंकि One Piece में काफी एपिक एपिक काफी खतरनाक खतरनाक लेवल की फाइट्स हैं, तो उनका तो नहीं पता क्या होने वाला है, बट यहाँ पे बिहेवियर थोड़ा सा चेंज होने वाला है, क्योंकि ऑफकोर्स जैसी कॉमेडी एनीमे मांगा में वैसी तो नहीं दिखा पाएंगे, बट थोड़ा बहुत ये अपने हिसाब से चीजें डालने का ट्राई करेंगे। बट जो भी होगा माल अच्छा मिलेगा, क्योंकि पीछे कौन बैठे हैं, ओडा जी पीछे बैठे हैं। और एक और चीज मैंने पता लगा ली है जो कि इसमें चेंज होने वाली है, वो है भाई साहब वायलेंस। जैसे कि मोस्ट प्रोबेबली ये शो होने वाला है पीजी थर्टीन, जो कि आजकल काफी ज्यादा यूज होता है, एंड इसमें भी इनको यही यूज करना पड़ेगा, क्योंकि भाई ज्यादातर लोगों तक पहुंचाना है ना अपना one piece live action. But इससे क्या फर्क पड़ेगा, बस थोड़ी ब्रूटैलिटी वगैरह कम हो जाएगी। जैसे कि कुछ कुछ One Piece के सीन है जो कि काफी ज्यादा डार्क चले जाते हैं। एक सीन है अरलोंग पार्क वाला, जब नामी अपने टैटू पे यहाँ पे चाकू घुप्पे जा रही होती, बार बार बिल्कुल खून बहे जा रहा है और मारे जा रही है वो, जो कि एनीमे मांगा में काफी खतरनाक दिखाया है। बट अब उस चीज को तुम live action में इमेजिन करके देखो कितनी खतरनाक दिख रही है। But of course live action में ये चीज इतनी खतरनाक नहीं दिखा पाएंगे, कुछ अलग एंगल से दिखाए या फिर कुछ तो ऐसा करेंगे जिससे कि ये इसको थोड़ा सा सेंसर कर सके, साफ साफ तो नहीं दिखा पाएंगे। और एक और सीन है जो कि बाराती है आर्क में होता है, जहां पर लूफी पंच मारता है लोहे की कील वाली शील्ड को, वहां पर भी काफी खून बहे जा रहा होता है, हाथों में छेद हो जाते हैं भाई के, फिर भी मारे जा रहा होता है। तो ये सीन भी तुम समझ सकते हो यार, काफी ज्यादा खतरनाक सीन है। कुछ तो इनको तिगड़म लगाना पड़ेगा। जैसे कि मांगा में अगर हम देखें One Piece की ब्रूटैलिटी भाई बहुत ज्यादा है मांगा में, एनीमे में उसको थोड़ा कम कर दिया गया है एंड live action में तो और थोड़ा कम करना पड़ेगा उनको। बट जैसी चीजें बिल्कुल मांगा में दी गई है अगर वैसे ही कर दी है तो भाई आर रेटिंग तो पक्का मिलना है। एंड फिर मे भी हो सकता है ज्यादातर लोग ना देख पाए, इसलिए उसको थोड़ा हिसाब में रखा जाएगा। तो ये चीज इसकी थोड़ी मेरे को डाउन पॉइंट लग रहा है, क्योंकि शोनेन एनिमे या मांगा थोड़ा सा कार्टूनिस्ट भले ही चला जाए, लेकिन वो काफी ज्यादा डीप काफी ज्यादा डार्क हो जाने से पहले बिल्कुल भी नहीं सोचता। इसलिए वो वाली चीजें हमें ज्यादा हमारे हार्ट पे यहाँ पे इंपैक्ट छोड़ के जाती है। जब हमारा मेन कैरेक्टर पूरा खून से लथपथ हो बेचारा, फिर भी लड़े जा रहा है अपने ड्रीम्स के लिए, अपने सपनों के लिए, बिल्कुल भाई साहब पूरा अपना जान लगा दे जा रहा है, तो ये चीज काफी ज्यादा इंस्पिरेशन लगती है। तो जैसे कि अभी समझ में आ रहा है भाई live action में ये चीजें काफी कम होने वाली है, मतलब काफी तो नहीं बट कम तो होगी। और एक और मुझे teaser trailer का यहाँ पे इशू लगा भाई, इनने बिल्कुल फाइटिंग वगैरह बिल्कुल नहीं दिखाई, थोड़ी बहुत और थोड़ी फाइटिंग की झलक दे देते ना कि लूफी कैसा फाइट कर रहा है, सांजी कैसा लड़ने वाला है, जोरो का बस थोड़ा सा सीन बताया है। एंड हाँ वो लूफी का गम गम पिस्तल, अगर फाइट सीन थोड़ा सा देखने मिल जाते थोड़ी दिल में राहत हो जाती कि ये कैसा होने वाला है, हमें तुरंत पता चल जाता, क्योंकि ज्यादातर मजा यहाँ पे सीरीज में किसी भी सीरीज में फाइट्स में आता है, जब खतरनाक खतरनाक फाइट चल रही होती है। और सबसे बड़ा चैलेंज इस live action में यही होने वाला है, इतनी खतरनाक फाइट्स को ये कैसे पुल ऑफ करेंगे। बट दिक्कत वाली बात यहाँ पे वैसे तो है नहीं, क्योंकि ओडा जी बैठे हैं। एंड जो जोरो का थोड़ा सा सीन बताया था उसके बारे में भी थोड़ी चर्चा करनी पड़ेगी। सीन तो काफी अच्छा था, बट एक थोड़ा सा इशू भी मेरे को लगा कि उतना वो इम्पैक्टफुल नहीं लग रहा है देखने में। ऐसा लग रहा है कि जोरो होल्ड बैक कर रहा है, अपनी पूरी पावर वहां पे नहीं लगा रहा। एंड एक दो बार में तो ये सीन परफेक्ट लगा था, लेकिन इसको जब बार बार देखोगे ना, जब तुम्हें भी समझ में आएगा ये चीज, तो मे भी हो सकता है जोरो अभी थोड़ा नया नया है इसलिए उतना ज्यादा इसको नहीं बताया, धीरे धीरे इसको थोड़ा और अच्छा दिखाएंगे, स्पीड वगैरह बढ़ाएंगे। और कुछ हो ना हो मुझे भाई इसमें एनीमे स्टाइल फाइटिंग चाहिए, क्योंकि जो जोरो का वहाँ पे स्टाइल है मारने का भाई, उसके तो भाई सब दुनिया भर में सब फैन है। तो ये कुछ थोड़ी बुरी चीजें भी है एंड अच्छी चीजें भी trailer के बारे में काफी ज्यादा है। जैसे कि सबसे पहले तो इसके सेट डिजाइन, सेट पीसेस काफी ज्यादा ब्यूटीफुल बनाए हैं भाई। बजट इतना ज़्यादा, जब इनने बताया था ना कि इतना बजट होने वाला है इनका पर एपिसोड का, तो वो दिख रहा है कहाँ गया है पैसा, सही जगह पे गया है। और एक और चीज़ यहाँ पे ये इंस्पिरेशनल वाइब दे रहा है, जो कि शोनेन एनीमे का एक मेन एलिमेंट होता है कि वो इंस्पिरेशन देता है देखने वाले को। तो यहाँ पे भी जो म्यूजिक चल रहा है, बैकग्राउंड म्यूजिक, वो भी काफ़ी इंस्पिरेशनल है। लूफी का एक्टर है वो भी बढ़िया है, जोरो का एक्टर वो भी बढ़िया है, नामी भी बढ़िया है, उसोप भी बढ़िया है, सांजी थोड़ा सा मेरे को लग रहा है बट उतना ज़्यादा इनने दिखाया नहीं तो हम बोल नहीं सकते, जितना देखा उतना ही बता रहा था, बाकी सब अच्छे हैं। एंड जैसे कि ये धीरे धीरे और ग्रो करेंगे, एनीमे में हमने देखा है पहले का लूफी एंड बाद का लूफी में कितना डिफरेंस है। जोरो में भी देखा है कि वो जब टाइम स्किप के बाद ट्रेनिंग वगैरह करते हैं तो और थोड़े ग्रो अप हो जाते हैं कैरेक्टर, और थोड़े मसल्स वगैरह बढ़ जाते हैं। तो इनको ये चीज live action में भी करनी पड़ेगी, जिससे कि भाई मजा आएगा, डिटेलिंग देनी पड़ेगी, इससे मजा आता है देखने में। और सबसे ज्यादा ग्रोथ चाहिए हमें नामी के बारे में भाई, टाइम स्किप के बाद हमें नामी के बड़े चाहिए, हम नहीं जानते। तो यही था भाई one piece live action teaser trailer. तो अगर तुम इसको कहीं ना कहीं बुरा समझ रहे थे तो अब तुम्हें शायद कुछ चीजें क्लियर हो गई होगी, जैसे कि मैंने क्लियर करने की कोशिश किया है। और मेन चीज यहाँ पे ये live action anime fans के लिए नहीं बना रहे कि भाई एनीमे फैंस तुम live action भी देखो, यहाँ पे ये नई ऑडियंस को टारगेट करने के लिए बना रहे, जिसमें कि मेन गोल रहेगा कि जो लोग एनीमे नहीं देखते उनको भी एनीमे का थोड़ा सा स्वाद चखाया जाएगी क्या चीज है भाई। और दूसरी यहाँ पे चीज होगी जो यहाँ पे एनीमे देखते हैं बट one piece उनने नहीं देखा, अब कुछ भी रीजन हो सकता है, मेन रीजन तो ये होता है भाई हजार एपिसोड, तो वो लोग भी यहाँ पे one piece को थोड़ा सा ट्राई कर सकते हैं। और सबसे मेन चीज, चिंता मत करो, ओडा जी इसके पीछे बैठे हैं, ओडा जी पे हमें विश्वास रखना पड़ेगा, क्योंकि अगर चीजें चेंज भी हो रही हैं तो इसका मतलब ये नहीं कि वो खराब ही होंगी। मार्वल डीसी की मूवीज में भी तुम अगर उनको कॉमिक्स से कंपेयर करोगे तो चीजें चेंज होती है, बट इसका मतलब ये तो नहीं मूवीज खराब होती हैं। तो होप करते हैं one piece live action फाड़ देगा। और तुम क्या सोचते हो इस live action के बारे में कमेंट सेक्शन में जरूर बताना। एंड मिलते हैं फिर नेक्स्ट video में, बाय।